Friends, welcome back to my channel education MCQ booster. और आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा Chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर्स में रिपीट हो रहे हैं बार बार। ये स्पेशल वीडियो है ACC कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि उन्होंने डिमांड की थी कि मैं Chemistry के ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की एक वीडियो बनाऊं, तो उनके लिए है। इस वीडियो के अंदर मैंने MCQ questions plus one liner important questions जो बार बार पूछे जाते हैं उनको कवर किया है, तो वीडियो को पूरा देखना। Let's start. First question is, which of the following is a liquid at a room temperature. So इनमें से कौन से एलिमेंट है जो लिक्विड फॉर्म में रहता है रूम टेम्परेचर के ऊपर? सो, इसका जो राइट आंसर है वो है option C, both A and B. ये ACC 121 और 120 में रिपीट हुआ क्वेश्चन है। ऑलराइट, तो इसका आंसर देख लेते हैं। आंसर है इसका ऑप्शन सी, मरकरी और ब्रोमीन जो है दोनों ही एलिमेंट ऐसे हैं जो लिक्विड फॉर्म में रहते हैं रूम टेम्परेचर के ऊपर। ठीक है, क्वेश्चन इस तरीके से ही पूछा जाता है कि कौन सा एलिमेंट है, नॉन मेटल एलिमेंट है जो लिक्विड की फॉर्म में रहता है रूम टेम्परेचर पे। So that time you can tick the answer bromine. ठीक है, ब्रोमीन जो है वो एक नॉन मेटल है जिसका सिंबल जो है वो बी आर है एंड एटॉमिक नंबर जो होता है ब्रोमीन का वो होता है 35। ऑलराइट, यहीं पे एक और क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है कि कौन सा मेटल एलिमेंट है जो लिक्विड की फॉर्म में रहता है रूम टेम्परेचर पे। सो उस टाइम आपको टिक करना है मरकरी के ऊपर। ठीक है, मरकरी जो है मेटल है, एलिमेंट है, इसका सिंबल जो होता है वो H G and atomic number जो होता है वो होता है 80। ऑलराइट, ब्रोमीन जो होता है वो रेडिश ब्राउन एक लिक्विड है जिसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो होता है 265.9 केल्विन। ठीक है, यहाँ पे और भी आपको देखने को मिलेंगे लिक्विड एलिमेंट्स जो पीरियोडिक टेबल में आ, होते हैं। ठीक है, जैसे कि फ्रेंसियम हो गया, सीजियम हो गया, गैलियम हो गया, रुबीडियम हो गया। ठीक है, so these all are liquid elements on the periodic table. Alright, और near the room temperature, because जो रूम टेम्परेचर होता है या उससे ज़्यादा जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तब हम बोल सकते हैं कि फ्रेंसियम, सीजियम, गैलियम, रुबीडियम जो है ये लिक्विड एलिमेंट्स है। ठीक है, रूम टेम्परेचर के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A mixture can be separated into its components by. So जो मिक्सचर होता है, मिक्सचर होता क्या है सबसे पहले तो ये बताता हूँ आपको। मिक्सचर वो होता है दो या फिर दो या फिर दो से ज़्यादा, ठीक है, सब्सटेंस को मिला के जो नई चीज़ मिलती है उसको हम बोलते हैं मिक्सचर। ठीक है, जस्ट लाइक इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑल ऑफ दीज। मिक्सचर को हम सेपरेट कर सकते हैं ये सारे के सारे प्रोसेस की हेल्प से, जैसे कि filtration, evaporation, sublimation. Alright, so इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। यहाँ पे मैंने फिजिकल मीन्स जो होता है, फिजिकल मेथड के द्वारा हम इसको सेपरेट कर सकते हैं, जैसे कि फिल्ट्रेशन, एवापोरेशन, सब्लिमेशन एंड एक और है मैग्नेटिक सेपरेशन। ऑलराइट, तो यहाँ पे होता क्या है कि इस प्रोसेस में हम, जैसे कि यहाँ पे आपको ये पिक्चर दिख रही है, एक मैग्नेट है बहुत बड़ा और जो जंक यार्ड होता है जहाँ पे कबाड़ खाना, वहाँ पे नॉन मेटल्स चीज़ें छूट जाती हैं एंड मेटल्स की जो चीज़ें होती हैं वो इस चुंबक में, मैग्नेट में चिपक जाती हैं। तो इस तरीके से हम जो मिक्सचर है अभी जंक यार्ड में उसको हम सेपरेट कर सकते हैं। Alright, come to the next question. Chromatogra-, sorry, chromatography method was discovered by, ये भी क्वेश्चन रिपीट हुआ है। सो क्रोमेटोग्राफी जो मेथड था उसको डिस्कवर किया था ट्वेस्ट ने। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। इसका की पॉइंट देख लेते हैं। क्रोमेटोग्राफी इन्वेंट किया था रशियन बोटानिस्ट थे मिखाइल एस ट्वेस्ट, ठीक है। क्रोमेटोग्राफी जो है वो एक मॉडर्न टेक्निक है सेपरेशन एंड प्योरिफिकेशन करने के लिए जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है उनके लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Pure water can be obtain from sea water by the process of, जो प्योर वाटर हम ऑब्टेन करते हैं सी वाटर से वो कौन से प्रोसेस की हेल्प से करते हैं? यहाँ पे चार ऑप्शन है। So option B is the right right answer. Distillation process जो होता है उसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, प्योर वाटर को ऑब्टेन करते हैं सी वाटर से। Alright, so option B is the right answer. होता क्या है डिस्टिलेशन प्रोसेस में, ड्यूरिंग डिस्टिलेशन जो सी वाटर होता है उसको बॉईल किया जाता है एंड वाटर वेपर को कूल किया जाता है, ठंडा किया जाता है। बाद में प्योर वाटर को कंडेंस किया जाता है एंड जो सॉल्ट होता है उसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है, पीछे। ये होता है डिस्टिलेशन प्रोसेस। ऑलराइट, अब हम बात करते हैं यहाँ पे एक एवोपरेशन मेथड है, ये भी Exam में पूछा गया है, इसको देख लेते हैं। एवोपरेशन मेथड से हम जो हमारा ड्रिंकिंग वाटर होता है, ठीक है, ड्रिंकिंग वाटर उसको ऑब्टेन करते हैं सी वाटर से, ठीक है। सी वाटर से हम ड्रिंकिंग वाटर ऑब्टेन करते हैं कौन से मेथड से? सो एवोपरेशन मेथड से। और यहाँ पे क्या बोला था मैंने, प्योर वाटर हम ऑब्टेन करते हैं सी वाटर से, किसकी हेल्प से, कौन से प्रोसेस से? डिस्टिलेशन। ऑलराइट, दोनों में फ़र्क है, pure water and drinking water, इन दोनों पे क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, refining of petroleum involves the process of. So petroleum को हम रिफाइन कर सकते हैं कौन से प्रोसेस की हेल्प से? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की हेल्प से जो प्रोसेस होता है उसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, पेट्रोल को रिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं एक की पॉइंट बताऊंगा आपको कि जो पेट्रोलियम है ना उसको हम रिफाइन करते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन प्रोसेस की हेल्प से। इसमें होता क्या है, क्योंकि ये जो क्रूड पेट्रोलियम है को गैसोलीन हो गया, मिट्टी के लिए तेल, केरोसिन एंड लुब्रिकेंट ऑयल जितने भी हैं वो जितने भी यूज़फुल फ्रैक्शंस हैं, ठीक है, उनको सेपरेट करता है। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी Exam में पूछा गया क्वेश्चन है। The size of nucleus is, nucleus का साइज़ पूछा जाता है। सो इसका राइट आंसर है option C, ten to the power minus fifteen जो होता है न्यूक्लियस का साइज़ होता है। इस पिक्चर में आपको ये मैं एटम के बारे में बता दूं, इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जाता है, आगे भी डिस्कस करूंगा।
पार्ट्स, अगर एटम के पार्ट्स के बारे में बात की, की जाए तो जो हमारा न्यूक्लियस होता है उसके अंदर क्या होता है, हमारा प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। प्रोटॉन जो होता है न्यूक्लियस के अंदर उसमें होता है पॉजिटिव इलेक्ट्रिक चार्ज होता है, एंड न्यूट्रॉन जो होता है वो न्यूट्रल होता है, ठीक है, उसमें कोई चार्ज नहीं होता है। इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है, जैसे कि आपको दिख रहा है, उसमें नेगेटिव चार्ज होता है। ऑलराइट, आगे देखते हैं। सो इसका राइट आंसर है option C, ten to the power minus fifteen. Atomic structure के बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत डिस्कस, अ, करना चाहूँगा आपसे कि डिस्कवरी जो फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं जो एटम के, उसके बारे में। सो फंडामेंटल पार्टिकल्स हमारे तीन हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। इसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। सो इलेक्ट्रॉन की खोज जो की थी वो, अ, जे जे, सर जे जे थॉम्सन ने की थी, ये पूछा जाता है एग्जाम में। और जो इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज होता है वो होता है one point six into ten to ten to the power minus nineteen coulomb. Alright, mass, mass basically पूछा नहीं जाता, फिर भी आपकी नॉलेज के लिए मैं बता दूँ, nine point one into ten to the power minus thirty one K G. Alright, ये होता है इलेक्ट्रॉन का जितने भी, अ, उसके बारे में पॉइंट्स है वो। प्रोटॉन के बारे में अगर मैं, अ, बात करूँ, सो प्रोटॉन की डिस्कवरी की थी, अ, ई रदरफोर्ड ने, ठीक है। ई रदरफोर्ड ने, अ, प्रोटॉन की डिस्कवरी की थी। गोल्डस्टीन भी कहीं कहीं लिखा गया है, गोल्डस्टीन ने एक्चुअली, अ, एनोड रेज की डिस्कवरी की थी, ठीक है। चार्ज जो होता है इलेक्ट्रॉन का वो होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Same charges होते हैं इलेक्ट्रॉन एंड, अ, प्रोटॉन के ऊपर, बट, अ, मास में डिफरेंस आता है। सो मास जो है प्रोटॉन का वो है one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. Neutron के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाँ, अ, किसने डिस्कवर किया न्यूट्रॉन को। सो जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की, अ, खोज की थी। ईयर पूछा जाए सो 1932 में इसकी डिस्कवरी की थी जेम्स चैडविक ने। ऑलराइट, रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल, इसके ऊपर क्वेश्चन, अ, या तो फिर आपको, अ, न्यूमेरिकल्स में पूछा जाएगा या फिर इसके, अ, एमसीक्यू पूछे जाते हैं। आइसोटोप हो गया, जैसे आइसोबार हो गया, isotone and mass number whatever. So whole mass and charge जो प्रेजेंट होता है वो होता है न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। Electron are, uh, not stationary, electron जो है वो एक जगह स्थिर नहीं रहता है एटम के अंदर, but continuously revolving around the nucleus in a circular path. जैसे कि ये पिक्चर आपको दिख रही होगी, यहाँ पे मैं जूम तो नहीं कर पाऊँगा इसको, बट फिर भी बता देता हूँ। जैसे कि मैंने पहले बताया न्यूक्लियस बीच में होता है और इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है इस तरीके से, ठीक है। Atomic number, uh, means number of protons in in an atom और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होते हैं न्यूट्रल एटम में, उसको हम एटॉमिक नंबर बोलते हैं। मास नंबर जो है उसको हम ए से डोनेट करते हैं, ये याद रखना आप। मास नंबर हम फाइंड आउट कैसे करते हैं, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की जो भी हमें वैल्यू होगी उसको, ठीक है। आइसोटोप होते क्या हैं ये एग्जाम में एमसीक्यू के तौर पे पूछा जाता है। So specie-, species having same atomic number but different atomic mass. Same atomic number होते हैं बट, uh, मास नंबर जो होता है वो एटॉमिक मास नंबर होता है वो डिफरेंट होता है।
आइसोबार भी पूछा गया Exam में। So species having same atomic number, atomic mass but different atomic number, ठीक है। दोनों में ज़रा सा डिफरेंस है कि आइसोटोप जो होता है उसमें सेम एटॉमिक नंबर होते हैं बट आइसोबार में सेम एटॉमिक मास होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। आइसोटोन जो होता है species having same number of neutron is called a isotones. Alright, ये तो मोटा मोटा आपको मैंने थ्योरी का पार्ट बता दिया जो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। और ACC का Exam ज़्यादा टफ नहीं है, ये अपने दिमाग में अच्छे से बैठा लो क्योंकि मैंने भी दिया है और ईजिली क्रैक हो जाता है। बस आप थोड़ा बहुत हार्डवर्क करो एंड ज़्यादा ऑक्सफोर्ड वगैरह की बुक्स मत पढ़ो इसके लिए, ठीक है। बेसिक बेसिक चीज़ें पूछी जाती हैं तो उन्हीं को प्रिपेयर करो, क्योंकि हम ज़्यादा पढ़ लेते हैं लेकिन जो बेसिक चीज़ें हैं उनको छोड़ देते हैं पीछे, ठीक है। तो जितना मैं आपको बता रहा हूँ उतना पढ़िए एंड अगर इससे भी ज़्यादा आपके पास टाइम है तो एडवांस पढ़िए। रिडक्शन इन्वॉल्व्स, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, रिडक्शन कैसे होता है। सो, इसका राइट आंसर है option B, addition of electron. Exam में ये ऑप्शन ना देके, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ना देके आपको दे देगा रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, इस तरीके से पूछ लेगा रिडक्शन इन्वॉल्व्स। सो आपको ये भी याद रखना है कि रिडक्शन जब प्रोसेस होता है उसमें इलेक्ट्रॉन्स का एडिशन होता है एंड ऑक्सीजन जो होता है वो रिमूव होता है, उसको हम बोलते हैं रिडक्शन। जैसे कि आपको यहाँ पे इस में दिख रहा होगा रिएक्शन में, और यहीं पे अगर पूछा जाए ऑक्सीडेशन इन्वॉल्व्स, सो एडिशन होता है ऑक्सीजन का, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एडिशन हो रहा है ऑक्सीजन का, उसको हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन, या फिर ये बोल सकते हो आप कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, इज कॉल्ड ए ऑक्सीडेशन। इस तरीके से आप बता सकते हैं क्योंकि ऑप्शन चेंज हो सकते हैं। सो राइट आंसर है option B, addition of electrons. ये है acetic acid is weak acid because, acetic acid जो होता है वो वीक एसिड क्यों है, ठीक है। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, because it it is slightly ionized होते हैं, इसलिए एसिटिक एसिड जो होते हैं वो वीक एसिड होते हैं। ऑलराइट, कुछ की पॉइंट मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो Exam में पूछा जाता है। एसिटिक एसिड जो होता है वो इथेनिक एसिड, इथेनोइक एसिड भी बोला जाता है इसको। एसिड एसिटिक एसिड जो होता है वो हमें विनेगर, जैसे कि यहाँ पिक्चर में आपको देखने को मिल रहा है, इसमें आ, पाया जाता है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The modern periodic table is based on, ये Chemistry का इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आपको किसी भी Exam में देखने को मिलेगा, ठीक है। सो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो है वो कौन किसके ऊपर बेस है? So option B is the right answer, atomic number के ऊपर मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो है वो बेस है, ठीक है।
कुछ की पॉइंट्स मैं आपको बता दूं मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के बारे में। सो जो हॉरिजॉन्टल रोज होती हैं, जैसे कि ये हो गई, ठीक है, पीरियड कितने, हॉरिजॉन्टल रोज को हम क्या बोलते हैं, पीरियड्स बोलते हैं। जित टोटल सेवन पीरियड्स होते हैं इस मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में। एंड जो वर्टिकल कॉलम्स है, ये these these are the vertical columns, ये टोटल इनको हम बोलते हैं ग्रुप्स, और ये टोटल कितनी होती हैं, एक से लेके अट्ठारह तक, ठीक है। और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की खोज किसने की, डिस्कवरी किसने की? सो ब्रिटिश एक केमिस्ट थे हेनरी मोजली, इन्होंने 1913 में इसका डिस्कवरी की मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की। Modern periodic table actually Dmitri Mendeleev थे 1869 में, ठीक है, उन्होंने इसकी खोज की थी, बट उसमें क्या है थोड़ी बहुत कमियां थी जिसको दूर किया हेनरी मोजली ने। सो इसका राइट आंसर यही होगा कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की डिस्कवरी किसने की, so Henry Moseley. Alright, atomic number is the most fundamental property, और इसके अंदर जो है ये जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है इसमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में एटॉमिक नंबर्स जो है उस तरीके से एलिमेंट्स को रखा गया है। Alright, next question is which of the following is the most abundant transition element. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसी में मैं आपको की पॉइंट्स बताऊंगा जो Exam में पूछे गए हैं। सो, इनमें से कौन सा मोस्ट अबंडेंट ट्रांजिशन एलिमेंट है? सो, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आयरन। आयरन जो है वो मोस्ट अबंडेंट ट्रांजिशन एलिमेंट है पीरियोडिक टेबल में, ठीक है। अब कुछ की पॉइंट्स बताता हूँ। ऑक्सीजन जो है is by far the most abundant element है अर्थ के एटमॉस्फेयर में, ठीक है, ये याद रखना। ये चीज़ें जहाँ पे मैं ये पेंसिल चला रहा हूँ इसको ध्यान में रखना। ऑक्सीजन जो है वो मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है अर्थ एटमॉस्फेयर में। हाइड्रोजन जो है वो मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है यूनिवर्स में, alright. And most abundant naturally occurring gas पूछा जाए सो नाइट्रोजन है। And most abundant metal on earth crust, अगर मोस्ट अबंडेंट मेटल पूछा जाए अर्थ क्रस्ट में सो वो कौन सा है, एल्यूमिनियम है। और जो एल्यूमिनियम का मेन ओर होता है ये Exam में पूछा गया है, सो वो होता है बॉक्साइट। ये आपको बुक में भी देखने को मिल जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। अब हम कुछ Chemistry के ऑनलाइन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे फटाफट, ताकि आपको भी टाइम बचे। एसिड रेन क्यों होती है? Is cause by because sulphur dioxide and nitrogen dioxide S O two and N O two की वजह से। पंजेंट स्मेल जो होती है हमारी यूरिन यूरिनल से, वो क्यों होती है? Because due to ammonia. Alright, acid found in, जो एसिड पाया जाता है ग्रेप्स, बनाना एंड तमारिन में, वो कौन सा एसिड होता है? सो टार्ट्रा टार्ट्रिक एसिड होता है। कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूंट अगर ब्रास की बात की जाए सो वो होती है हमारी zinc and copper. Chemical name पूछा जाता है Exam में लाफिंग गैस का कौन सा है? So N O two. Main constituent जो होते हैं बायोगैस के वो होता है मीथेन, जिसको हम बोलते हैं C H four. Noble gases कौन कौन सी हैं? Helium, neon, argon, xenon and radon. ये सारे Exam में पूछे गए हैं। Who gave the atomic theory? Atomic theory किसने दी थी? सो जॉन डाल्टन ने। ऑलराइट, नेक्स्ट देखते हैं gas use in preparation for bleaching powder. जो गैस यूज़ करते हैं ब्लीचिंग पाउडर को प्रिपेयर करने में वो कौन सी होती है? क्लोरीन। गुड इलेक्ट्रिकल कंडक्टर पूछा जाता है एग्जाम में, तो गुड इलेक्ट्रिकल कंडक्टर आपको यही देखने को मिलेगा उसमें ऑप्शन में भी, graphite. Highest quality of hard coal अगर पूछा जाए सो एंथ्रासाइट है। मेजर कंपोनेंट पूछा जाता है एग्जाम में, ये भी मेरे टाइम पे पूछा गया था। कंपोनेंट कौन सा है, मेजर कंपोनेंट्स एलपीजी के, सो ब्यूटेन एंड प्रोपेन है। Chemical name of baking soda ये भी पूछा जाता है, sodium bicarbonate. Chemical name washing soda, इन दोनों में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है maximum. So chemical name washing soda का जो होता है वो सोडियम कार्बोनेट होता है। प्योरेस्ट फॉर्म पूछी जाए वाटर की नेचर के अकॉर्डिंग, सो रेन वाटर है। पीएच वैल्यू, इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। पीएच वैल्यू अच्छे से प्रिपेयर करके जाना आप लोग। पीएच वैल्यू मिल्क की होती है 6.6। नेक्स्ट है गैस जो हम यूज़ करते हैं आर्टिफिशियल रिपनिंग ऑफ फ्रूट्स में, जो हम गैस यूज़ करते हैं, ठीक है, फ्रूट्स को रिप रिप करने के लिए, सो वो कौन सी गैस होती है? एसिटिलीन। सोडियम को हम commonly kept in the, sodium को हम कॉमनली इस केरोसिन ऑयल में रखा जाता है। क्यों रखा जाता है? बिकॉज सोडियम जो है वो बहुत ही हाईली रिएक्टिव होता है, अगर वो uh, खुला रख दिया जाए सो आग लगने का खतरा रहता है, इस वजह से उसको केरोसिन ऑयल में डिप करके रखा जाता है। Sodium fill in the sorry gas fill जो हम करते हैं एयर बलून्स में, जिससे हमारे एयर बलून्स है वो उड़ते हैं, उसमें कौन सी गैस भरी जाती है? Helium. Chemical name D T O, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। केमिकल नेम क्या है डी टू ओ का? सो हैवी वाटर है। फर्स्ट मेटल, ये तो जीके के पर्पज़ से भी इम्पोर्टेंट है। सो फर्स्ट मेटल जो मैंस ने यूज़ किया था वो था copper. Material that is very hard and ductile, कौन सा मटेरियल जो है सबसे ज़्यादा हार्ड है और डक्टाइल है? सो निक्रोम। जो हमारे इलेक्ट्रिक हीटर होता है ना, उसमें जो तार होती है वो भी इसी की बनी होती है, ठीक है। अगर आ, मान लीजिए कि ब्लू लिटमस जो है वो रेड में चेंज हो जाता है, टर्न हो जाता है, सो उसको हम बोलते हैं एसिड, ठीक है। अगर रेड लिटमस ब्लू में चेंज होता है तो हम उसको बोलते हैं बेस। ऑलराइट, नेक्स्ट है bee sting leaves which acid. जब बी होती है जो हमारी, ठीक है, वो जैसे चुभाती है तो कौन सी एसिड होती है? So methanoic and formic acid होती है। एसिड जो हम यूज़ करते हैं इंक को रिमूव करने में या फिर डस्ट जितने भी स्टेन्स है उनको रिमूव करने में, सो कौन सा एसिड होता है वो? ऑक्सैलिक एसिड। नेचुरल सोर्स की बात की जाए गामा रेज की, तो कौन सा नेचुरल सोर्स है? वो है radon gas, which is only also known as a stranger gas. Stranger gas को हम और कौन सा जानते हैं? जेनन जो है उसको हम स्ट्रेंजर गैस के तौर पे भी जानते हैं। फार्मूला क्या है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, ये एग्जाम में पूछा जाता है। So C A S O four two S two O. Alright, जो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप्स हैं कंप्यूटर्स में वो किस चीज़ के बने होते हैं? सिलिकॉन के। ये जीके के पर्पज़ से भी इम्पोर्टेंट है।
Which gas is used in refrigeration, कौन सी गैस हम यूज़ करते हैं रेफ्रिजरेशन में? Ammonia gas. Which metal can be cut through knife, कौन सा मेटल है जिसको हम नाइफ uh, की हेल्प से कट कर सकते हैं? सो सोडियम को, ठीक है। नेक्स्ट है एलिमेंट हम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिक बल्ब में, वो कौन सा एलिमेंट किस चीज़ का बना होता है? Tungsten. Famous gun powder is a mixture of, ये भी दोनों इंपॉर्टेंट है, पूछे गए क्वेश्चन है। फेमस जो gun powder है वो किस चीज़ का मिक्सचर होता है? नाइट्रेट, सल्फर एंड चारकोल का, ठीक है। मोस्ट कॉमनली हम यूज़ करते हैं ब्लीचिंग एजेंट, वो कौन सा होता है? क्लोरीन। पेट्रोलियम जो होता है वो मिक्सचर होता है किस चीज़ का? हाइड्रोकार्बन्स का होता है। ये अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। नेचुरल रेडियो एक्टिविटी जो डिस्कवर की थी किसने की थी? हेनरी बैकरेल ने। ऑलराइट, फायर फाइटिंग जो क्लोथ्स होते हैं वो किस चीज़ के बने होते हैं? एस्बेस्टस के। Hydrogen was discovered by, hydrogen की खोज की थी कैवेंडिश ने। एंड प्योरेस्ट फॉर्म पूछा जाता है एग्जाम में आयरन का, सो रॉट आयरन है। एंड ब्रॉन्ज जो है वो एलॉय है, किस किस चीज़ का एलॉय आपको पता होगा, दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस मिला के बनाए जाते हैं। सो कॉपर और टीन, ठीक है, ब्रॉन्ज का एलॉय जो है वो कॉपर प्लस टीन है। ऑलराइट, सो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Chemistry के रिगार्डिंग, और बाकी सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं Chemistry में वो यहाँ पे आपको आई बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं प्रीवियस जो Chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड यकीन मानिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे मैंने डिस्कस कर दिए हैं इन वीडियोज़ में, तो इसके बाहर तो शायद ही कुछ पूछा जाए। So I hope you like this video, so please subscribe my channel and share with your friends and family, and thank you so much for watching this video.